darr ek ehsaas में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको देखने को मिलती हैं डरावनी और सच्ची भूतिया घटनाएं। तो अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो अब बढ़ते हैं हमारी आज की कहानी की ओर। किताबें ज्ञान का ही खजाना नहीं होती, बल्कि उनमें आपको इतिहास भी मिल जाता है। दुनिया के हर कोने में बड़ी से बड़ी लाइब्रेरीज हैं, लेकिन इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज ऐसी हैं जिसमें रखी किताबें ज़्यादातर लोगों ने नहीं पढ़ी। ये इतिहास की वो किताबें हैं जो आम जनता तक पहुंच नहीं पाती। यहाँ पर ऐसी ऐसी किताबें हैं जो भारत के इतिहास से लेकर अमेरिका के इतिहास तक को खंगाल डालती हैं, लेकिन आम जनता उसका एहसास पा नहीं पाती। आज मैं आपको एक ऐसी ही किताब के बारे में बताने वाला हूं जो लंदन के एक म्यूजियम में रखी गई है। मैं आपको इस किताब की ज़्यादा जानकारी नहीं देना चाहता क्योंकि इससे आप में भी बहुत ज़्यादा डर बढ़ सकता है, लेकिन मेरा यकीन कीजिए, इस कहानी को पूरा सुनने के बाद आप ही समझ जाएंगे मैं किस किताब के बारे में बताने वाला हूं। ये किताब साल 1800 की है और इसे 1800 से 1900 सन के बीच की किताब माना जाता है। इस किताब का लेखक कौन है इसके बारे में किसी को नहीं पता, लेकिन लेखक के सामने एक स्टार बना है जिसको लेकर अलग-अलग कयास लगाए जाते हैं। अब बात करते हैं इस किताब की, तो इस किताब में साल 1800 से लेकर साल 1900 तक का इतिहास बताया गया है और इसका लेखक खुद को इन सालों में किए कामों में जोड़कर हमको बताता है। तो चलिए अब इस कहानी को सुनते हैं उस लेखक की जुबानी। मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, शायद आपको इससे ज़्यादा मतलब नहीं होगा, लेकिन जो बातें मैं आपको बताने वाला हूं शायद आप उसे खुद से जोड़ सकती हैं। ये बात साल 1820 के करीब की है। उस वक्त दुनिया के हर कोने में अलग-अलग बीमारियां फैल रही थीं। ये बीमारियां ऐसी ऐसी थी कि इंसानों को समझ नहीं आ रही थी ये कहां से आ रही हैं। कभी तो पानी से हैजा फैल रहा था तो कभी पानी से प्लेग निकलकर पूरे के पूरे शहर को निगल जाता। प्लेग तो हर कोने में पहुंच चुका था, लेकिन ये कैसे फैल रहा था किसी को पता नहीं था।
ये तो वो बड़ी बीमारियां थी जो लोग समझ पाए थे, जिसे वैज्ञानिक जान पाए थे, लेकिन कई बीमारियां ऐसी थी जो छोटे स्तर तक लोगों को मार तो रही थी, लेकिन किसी को पता नहीं था कि ये बीमारी है कैसी और ये कैसे काम करती हैं। इतिहास में कभी उनका नाम लिखा नहीं जाएगा, लेकिन मुझे पता है ये बीमारियां कैसी हैं और कहां से आई हैं। मैं इन सब के बारे में पूरी जानकारी रखता हूं। अब शायद आपके मन में भी जिज्ञासा होगी कि मैं हूं कौन। इसे इस कहानी के अंत में आपको ज़रूर पता लगेगा, लेकिन तब तक आपको इंतज़ार करना होगा। मैं वो हूं जिसको अपने पिछले जन्म का कोई इतिहास नहीं पता था, लेकिन मुझे इतना याद था कि मरने के बाद मैं स्वर्ग में गया था। यहाँ पर हर किसी को अलग-अलग काम करने पड़ते हैं। शायद मुझे भी अलग ही काम करने पड़ते थे। सब लोगों को धरती पर मैंने यही बताया था। लोग यहाँ बीमारियों से मर रहे थे और सिर्फ मैं ही था जो सब लोगों को बचा सकता था। मैं एक बड़ी पोस्ट पर आ गया था जिस पर सब लोगों को भरोसा था। मैं कई बीमारियों को ठीक कर पा रहा था, लेकिन किसी को समझ नहीं आ रही थी कि मैं ऐसा कैसे कर पाता था। मैं लोगों को ठीक कर पाता था, उनकी बीमारियों को मिटा पाता था और कई ऐसी बीमारियां जो इंसानियत तक को शायद खत्म कर देती, मैं उसे सिर्फ छूने भर से खत्म कर देता। यही कारण था कि इंग्लैंड में मुझे एक बहुत बड़ी पोस्ट मिली थी। मेरा रुतबा राजा की तरह था। मैं जो कहता वो बात मानी जाती, और इसका कारण यही था कि मैं जिसको भी जो भी बताता वो मान लेता। यही तो मेरी खासियत थी। लेकिन मैं जितनी बीमारियों को ठीक कर पा रहा था, उससे ज़्यादा बीमारियां निकल निकल कर आ रही थी। लोगों को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये हो क्या रहा है, लेकिन मुझे सब पता था। मैं शुरू में किसी को बताना नहीं चाहता था। मैं डरता था इंसान डर जाएंगे, वो घबरा जाएंगे, लेकिन मैं घबराहट पैदा नहीं करना चाहता था, इसलिए कुछ महीने में चुप रहा। किसी को पता नहीं था मैं कहां से आया, मैं कहां जाने वाला हूं, किस देश से आया हूं, मेरा बचपन कैसे बीता, किसी को कुछ नहीं पता था। वो बस इतना जानते थे कि कुछ ही महीने पहले मैं यहां पर आया और ऐसे बड़े-बड़े कारनामे कर पाया और मुझे इतनी बड़ी पोस्ट मिल गई। लेकिन पूरी दुनिया में ये डर फैल गया था कि शायद इंसानियत खत्म होने वाली है। ये बीमारियां शायद भगवान भेज रहा है, क्योंकि इंसानों ने बहुत ज़्यादा गलतियां की हैं। ये इंसानों के लिए एक तरह से पनिशमेंट थी और इंसानों को इसे झेलना था।
लेकिन वो मैं था जो बीमारियों से लोगों को बचा रहा था। मैंने कई तरह की दवाइयों का आविष्कार किया था जो मैंने बांटी थी। इसी से कई बीमारियां ठीक हुई थी। ये छोटी बीमारियां थी जिसे मैं ठीक कर पा रहा था, लेकिन प्लेग और हैजा जैसी बीमारी को मैं ठीक नहीं कर पा रहा था। शायद ये बीमारियां मेरे कद से ज्यादा थी। मैं इनको ठीक नहीं कर पा रहा था और ना ही इसका इलाज ढूंढ पा रहा था। हर कोई मेरे पास आता इलाज करवाने, लेकिन इन बीमारियों को मैं कभी ठीक नहीं कर पाया। मुझ पर प्रेशर बढ़ता जा रहा था और शायद मेरी पोस्ट छीन ली जाती। अब ये अंत था मेरे बताने का। मुझे सारी दुनिया को बताना था मैं कौन हूं, लेकिन मुझे शुरुआत यहीं से करनी थी। यहीं से तो मेरी पहुंच थी। मुझे सारी दुनिया को नहीं बचाना था, मुझे इंग्लैंड के लोगों को बचाना था और ख़ास तौर पर इस शहर के लोगों को बचाना था। मुझे लोगों को सच बताना था मैं कौन हूं। वहां पर बहुत बड़ी मीटिंग रखी गई। हजारों की संख्या में लोग वहां पर थे। बड़े-बड़े अधिकारी वहां पर थे। वो जानना चाहते थे मैं क्या सच बताने वाला हूं। बहुत बड़ा हॉल था और मैं अकेला बिल्कुल सामने ऊपर खड़ा सबको संबोधित कर रहा था। मैं सच बता रहा था। मैंने बताया कि मैं स्वर्ग से आया हूं। स्वर्ग में जगह कम पड़ गई है और वहां पर बहुत बड़ा विनाश शुरू हो गया है। इसी कारण इंसानों को वहां पर जगह नहीं मिल रही है। वहां पर इंसान नहीं जा सकते, इसीलिए भगवान ने ये बड़ी-बड़ी बीमारियां भेजी हैं। ये बीमारियां लोगों को ऐसे मार रही हैं कि वो सिर्फ नर्क में ही जाएं। उनके शरीर इतनी बुरी तरह से सड़ते हैं कि उन्हें स्वर्ग में जगह नहीं मिलती। वो तड़प तड़प कर मरते हैं, इसलिए स्वर्ग में उन्हें जगह नहीं मिलती। उनके लिए स्वर्ग में कोई रास्ता नहीं है। लेकिन मैं एक फरिश्ता हूं, मैं उन्हें स्वर्ग में ले जा सकता हूं। मुझे वो सच्चाई पता है जिससे मैं लोगों को स्वर्ग में ले जाऊं। मैं खुद स्वर्ग में जा चुका हूं। वहां पर लोग मेरी तरफ देख रहे थे। उन्हें पता था इंसानियत खत्म होने वाली है, ये बीमारियां सबको मारने वाली हैं, सिर्फ मैं ही उन्हें बचा सकता हूं। मैंने उनको बताया कि इंग्लैंड की सबसे ऊंची पहाड़ी जिस पर पुराने देवताओं की मूर्तियां बनी हैं, वहां पर जिस जिस को स्वर्ग में जाना है इकट्ठा होना होगा। सब लोगों को इकट्ठा होना होगा, तभी वो स्वर्ग जा पाएंगे। लगभग सबने मेरी बातों पर यकीन कर लिया था, लेकिन कुछ एक थे जो यकीन नहीं कर पाए। लेकिन ये 10 से 20 हजार लोगों की जनसंख्या थी जो वहां पर पहुंच चुकी थी। लोगों की भीड़ उस पहाड़ पर पहुंच चुकी थी।
लोग जानना चाहते थे मैं उन्हें कहां पर ले जाना चाहता हूं। मैं उन्हें स्वर्ग ले जाना चाहता था। अंतिम सच्चाई वहां पर मैंने बताई। मैंने उनको बताया कि इस पहाड़ी से सबको कूदना होगा। ये पहाड़ी देवताओं की पहाड़ी है। यहां पर सब एक साथ छलांग लगाएंगे। मौत तो मिलेगी, लेकिन तड़प कर नहीं मिलेगी, बीमारी से नहीं मिलेगी। सब भीड़ जब मर जाएगी तो हम इकट्ठा जाएंगे स्वर्ग के दरवाजे पर। स्वर्ग के दरवाजे पर इतने लोगों को मोड़ा नहीं जा सकता। हमारे शरीर सड़कर नहीं मरे हैं, हम गलकर नहीं मरे हैं, हम बीमारी से नहीं मरे हैं जिसे भगवान ने भेजा था खास तौर पर नर्क में भेजने के लिए। यही रास्ता है। वहां पर पूरी बीस हजार की भीड़ ने एक साथ छलांग लगा दी। वो खुश थे, वो स्वर्ग जा रहे हैं। उन सब ने एक साथ छलांग लगाई और वहां लाशों का ढेर लग गया। पहाड़ी के नीचे लाशें ही लाशें पड़ी थी और वो लाशें आत्मा को छोड़ रही थी। मैं वहां से बीस हजार आत्माओं को लेकर उसी जगह पहुंच गया था। सामने दरवाजा था, हमें दरवाजा खोलना था। वो बीस हजार आत्माएं मेरे पीछे थीं। मैंने वो दरवाजा खोला, मैं उसके अंदर गया। उन सबको भी मैं अपने साथ ही अंदर ले आया। वहां पर आग लगी थी, चारों तरफ शोले ही शोले थे। वो जलती हुई आग मुझे कुछ नहीं कर रही थी, लेकिन वो आत्माएं थोड़ा सा तड़प रही थी। मैंने उन्हें कहा, थोड़ा सब्र रखो। मैं सामने गया, वहां एक सिंहासन लगा था। मैं उस सिंहासन पर बैठा। वो मेरे सामने मुझे महसूस कर रहे थे। मैं जैसे ही उस सिंहासन पर बैठा, मेरे शरीर से आग निकलने लगी। मेरे सर से दो सींग निकले जिससे आग निकल रही थी। अब आप जानना चाहोगे कि मैं कौन हूं, क्यों इस किताब में मैंने अपना परिचय नहीं दिया। मैं हूं नर्क का देवता, मुझे शैतान कहते हैं। यही तरीका है मेरा लोगों को यहां लाने का, लोगों का दिमाग भ्रम से भरने का। उन लोगों ने उस पहाड़ी से छलांग लगाई और ऐसी मौत की सजा नर्क में ही मिलती है। वो बीमारियां भगवान ने नहीं भेजी थी, वो तो इंसानों के कर्मों का फल था। इंसानों ने इतनी गंदगी फैलाई, इसी से तो बीमारियां फैली। भगवान तो उन सबको बचाना चाहता था। भगवान हमेशा ही दया देता है, लेकिन मुझे लोगों को बहलाने में मजा आता है, उन्हें नर्क में ले जाने में मजा आता है। मेरा पीछा करके बीस हजार नर्क में आए और शायद और भी आएंगे।
उन्हें सच का पता है, लेकिन फिर भी उन्हें भटकाना कितना आसान है। यही था उस किताब में। उस किताब को बहुत संभाल कर रखा जाता है और उसे बहुत कम लोग पढ़ चुके हैं। उसे जो भी पढ़ता है उस पर यकीन नहीं करता, लेकिन उसके बाद जब वो इतिहास को खंगालता है तो उसे पता लगता है 1820 में सच में बीस हजार लोग उस पहाड़ी से छलांग लगा पाए थे। लोगों का कहना है वो सब पागल हो गए थे, लेकिन क्या सच में वो पागल हो गए थे या ये सच है? शैतान हमें भटकाता है, हमें ऐसे रास्ते पर ले जाता है, हमें नर्क की आग में जलाता है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मैं भी जानना चाहूँगा आपका नज़रिया क्या है। क्या आप ऐसे ही शैतान पर यकीन करते हैं जो हमारे आसपास ही रहते हैं, हमें भटकाना चाहते हैं? कमेंट्स ज़रूर करें।